हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 11 का क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। Find the area of the triangle formed by the line joining the vertex of parabola x square is equal to twelve y to the ends of its latus rectum. ध्यान से सुनो क्या कहा है उसने कि ये जो पैराबोला है इसके वर्टेक्स और लेटस रेक्टम को अगर हम ज्वाइन करते हैं आपस में तो एक ट्रायंगल फॉर्म होती है। उस ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करना है हमें, ठीक है। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, क्लास टेंथ का टॉपिक उठा ला, ये कंसेप्ट यहाँ पे भी यूज होगा, देखना अब कैसे। यहाँ पे क्या कह रखा है, सबसे पहले आप इस पैराबोला का ड्रॉ करो, x square is equal to twelve y. तो यहाँ पे क्या है हमारा पैराबोला जो है वो है x square is equal to twelve y. कौन सी एक्सिस पे होगा, वाई एक्सिस पे, इज ऑन वाई एक्सिस। तो वाई एक्सिस पे हम इस पैराबोला को कर लेते हैं ड्रॉ। ये कर दिया भाई हमने पैराबोला ड्रॉ। अब इसके अंदर क्या कह रखा है हमें, ये हमारा क्या होगा, यहाँ पे फोकस पॉइंट होगा, इसी से तो हमारा लेटस रेक्टम जाता है। ये हो गया हमारा लेटस रेक्टम, कर लिया ड्रॉ। अब इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, इन तीनों को अगर हम ज्वाइन करें, ये वर्टेक्स पॉइंट हो गए, ये हमारे क्या है, एंड्स ऑफ लेटस रेक्टम। इन पॉइंट्स को अगर मैं ज्वाइन करता हूं तो क्या बन गई, एक ट्रायंगल फॉर्म हो गई। इस ट्रायंगल का एरिया हमने क्या करना है, फाइंड आउट करना है। अब कैसे हो, बड़ी मुश्किल है भाई, आसान चीज है वैसे तो, बट ड्रॉ मत, समझो इसको, कंसेप्ट समझो क्या है। ये जो वर्टेक्स पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, जीरो जीरो। अगर मुझे ये और ये पॉइंट्स भी पता लग जाए तो एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। सेवन चैप्टर हमने क्लास टेंथ में पढ़ रखा है, तो कैसे निकले ये और ये पॉइंट, ध्यान से देखो। हमारे पास जो इक्वेशन दे रखी है पैराबोला की, इसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है हमारी, general equation of parabola on y axis किसके इक्वल होती है, x square is equal to four a y. ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये इक्वेशन नंबर सेकंड। अब दोनों की लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। ऑन कंपेयर कर लो भाई compare, four a y is equal to twelve y, y से वाई कैंसिल और फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ए इज इक्वल टू क्या आ गया, three. A is equal to क्या आ गया मेरा, थ्री आ गया। इसका मतलब देखो जो हमारी ये वैल्यू आई है, ये ये कितनी आ गई हमारी, थ्री। तो ये जो पॉइंट्स होंगे हमारे, ये थ्री आई है, तो ये जो पॉइंट्स होंगे वो क्या होंगे हमारे, जीरो कॉमा थ्री। और ये जो पॉइंट्स होंगे हमारे क्या होंगे, जीरो कॉमा माइनस थ्री।
ठीक है, इस तरीके से होंगे। सॉरी, यहाँ पे जीरो नहीं होगा, एक मिनट, यहाँ पे ये पॉइंट होगा हमारा जीरो कोमा थ्री। यहाँ पे x की वैल्यू देखनी पड़ेगी हमें, x की वैल्यू कैसे फाइंड आउट होगी, मीन्स पूरी ये लेंथ, a की वैल्यू थ्री आई है तो ये पूरी लेंथ कितनी होगी हमारी सिक्स। ये चीज ध्यान रखना, यहाँ पे लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितनी हो जाएगी टू ए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा two into three means six. तो ये जो पॉइंट्स हो जाएंगे हमारे सिक्स कोमा थ्री और माइन सिक्स कोमा माइनस थ्री, ये होंगे हमारे पॉइंट। ये चीज समझनी है ध्यान से, ठीक है। वो बाई चांस मिस्टेक से लिख गए थे जीरो कोमा थ्री, तो ये होंगे हमारे वाई एक्सिस के ऊपर। तो ये हमारे सिक्स कोमा थ्री होंगे, ये सिक्स कोमा माइनस थ्री होंगे, क्योंकि पूरी लेंथ हमारी क्या है सिक्स। समझ में आ गई बात। अब हमारे पास तीनों पॉइंट्स हैं तो एरिया ऑफ ट्रायंगल इजीली निकाल सकते हैं हम इनको। ए बी और सी हम क्या मान लेते हैं पॉइंट्स। तो यहाँ पे ए पॉइंट्स है हमारे six comma minus three, B points है हमारे सिक्स कोमा थ्री और सी पॉइंट्स दे रखे हैं जीरो कोमा जीरो। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, area of triangle A B C किसके इक्वल होगा, फॉर्मूला लगाएंगे one by two into mod of x one into y two minus y three plus में x two into y three minus y one plus में x three into y one minus y two, इसका मोड। यही तो फॉर्मूला होता है, वैल्यू पुट कर दो बस। तो क्या आ गया one by two into mod of x one की वैल्यू क्या है six into y two minus y three मतलब थ्री हमारा क्या है वाई टू और ये थ्री है minus zero, three minus zero, clear. उसके बाद प्लस में एक्स टू की वैल्यू क्या है हमारी six, y three minus y one तो मतलब zero minus of minus three करेंगे तो प्लस थ्री, प्लस में एक्स थ्री की वैल्यू क्या है zero into y one minus y two तो माइनस थ्री माइनस थ्री। यहाँ पे क्या आ गया one by two into mod of six three जा एटीन प्लस में सिक्स थ्री जा एटीन, यहाँ पे जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा जीरो, तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास one by two into thirty six, two one जा टू, टू एटीन जा, तो एरिया जो आ गया वो क्या आ गया एटीन, यूनिट तो कोई दे नहीं रखी तो square O unit square. This is the answer. I hope आपको क्वेश्चन क्लियर है, कोई भी डाउट नहीं होगा। ये चीज आपको बस ध्यान से दे, देखनी है, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी तो ये चीज आप क्लियर कर लेना बस कि ये जो पॉइंट्स होंगे हमारे क्या होंगे, ए की वैल्यू तो थ्री आ गई हमारी, तो ये जो पॉइंट्स होंगे एक्स एक्सिस के वो क्या हो जाएंगे हमारी लेंथ निकाल लेंगे पूरी इसकी लेटस रेक्टम की, तो वह कितनी हो जाएगी हमारी टू ए, तो कितनी होगी सिक्स, तो ये सिक्स कोमा थ्री और ये six comma minus three. Clear. कोई भी डाउट किसी प्रकार का अगर लगता है क्वेश्चन में तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.